नमस्कार, मैं हूं फरहान और एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आतंकवाद किसी भी देश के लिए एक दुखदायक घटना हो सकती है, दुर्भाग्यपूर्ण हो सकता है यदि किसी देश में आतंकवाद पनप रहा है। आतंकवाद दुनिया के किसी भी देश को बर्बाद कर देता है और आतंकवाद के खिलाफ किसी भी देश को कड़ी मुहिम चलाई जाए चलाई जानी चाहिए। लेकिन जितना आतंकवाद के खिलाफ रोष होता है और उसको रोकना ज़रूरी है, तो उतना ही देश के हालातों को भी देखना ज़रूरी है। हालात से मेरा संबंध है यहाँ अर्थव्यवस्था को लेकर के, गरीबी को लेकर। जब आज गरीबी भारत में इस 40-45 साल के का सबसे बुरा दौर है जिस स्थिति में गरीबी पहुँच चुकी है हिंदुस्तान में। आज यदि हम ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर के देखते हैं तो वहाँ लोग समझौता कर रहे हैं केवल अपनी जो बेसिक आवश्यकताएं होती हैं, फंडामेंटल ज़रूरतें होती हैं कि जिस जो आटा, दाल, चावल या रोज़मर्रा के खाने पीने से जुड़ी हुई ज़रूरतें हैं उसको लेकर के समझौता कर रहे हैं, उसमें कटौती आ रही है। ये आवश्यकताएं हिंदुस्तान में ये पैंतालीस साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि गरीबी की स्थिति इस इस नीचाई पर पहुंच गई है, इतने निचले स्तर पर पहुंच गई है कि वहां इस तरह की आवश्यकता वाली चीज़ों के साथ समझौता करना पड़ रहा है देश के नागरिकों को। यहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बड़ी घोषणा कर दी है, पचास लाख पचास मिलियन डॉलर की का आवंटन की घोषणा कर दी है देने के लिए श्रीलंका के राष्ट्रपति को। कहा है नरेंद्र मोदी ने कि जिस जिस तरह देखा जा रहा है लगातार अभी बीते दिनों पर श्रीलंका में आतंकवादी हमले हुए, आतंक से प्रभावित हो गया श्रीलंका, तो इस संबंध में आतंक निरोधी दस्ता बनाया जाएगा, उसके लिए कमेटी बनाई जाएंगी और आवश्यकता है जिन चीज़ों की आतंकवाद को रोकने के लिए उन्हें मुहैया कराया जाएगा श्रीलंका को। इस संबंध में 50 मिलियन डॉलर की मदद की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। हमने देखा कि अभी बीते दिन श्रीलंका के राष्ट्रपति आए, जबकि श्रीलंका में जब चुनाव जीता था कोई भी राष्ट्रपति तो स्वयं भारत आता था, भारत का वर्चस्व इतना था श्रीलंका के सामने कि स्वयं चुनाव जीतने के बाद श्रीलंका का राष्ट्रपति भारत आता था। लेकिन इस बार श्रीलंका के राष्ट्रपति को भारत ने स्वयं न्योता दिया है और बुलाया है, जल्दबाजी में बुलाया है, हड़बड़ी में। क्या कारण हो सकते हैं और 50 मिलियन डॉलर का देने का क्या कारण हो सकता है? हमें लगता है कि अभी यह सुविधा, अभी यह आवश्यकता, इतने डॉलर की आवश्यकता हमारे देश को है, उसके गरीबों को है, या फिर हमें अपने देश में आतंकवाद से निपटने के लिए सुरक्षा व्यवस्था मजबूत करनी चाहिए, जिस तरह कश्मीर में सुरक्षा बलों को बढ़ाया गया है, शायद कहीं ना कहीं सही है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने इस, इस फैसले को लिया है। लेकिन कहीं ना कहीं अभी देश को पैसे की ज़रूरत है, जहां पर आपने देखा कि एल आई सी जो कि अपने पैसे अपनी संस्था के लिए अपनी पूंजी लगाकर रखता है, वहीं I D B I bank जब बर्बाद हो गया तो उसके करीब इक्यावन से बावन परसेंट शेयर एलआईसी द्वारा खरीदवाए गए, आईडीबीआई बैंक के एक नगद राशि ले ली गई उससे। तो आगे आने वाले समय पर एलआईसी क्या करेगा? क्या समझौता करेगा अपनी नीतियों के साथ? क्या वह भी बर्बाद हो जाएगा? जिस तरह हम देख रहे हैं बीएसएनएल बेचने की कगार पर आ गया, एयर इंडिया बिक जाएगी, भारत पेट्रोलियम बिक गया, लगभग मार्च तक उसका सौदा हो जाएगा, सारी औपचारिकताएं पूरी हो जाएंगी मार्च तक। तो यहाँ 50 मिलियन डॉलर हम दूसरे देश को दे रहे हैं कि वह अपने देश में आतंकवाद को रोकेगा शायद। तो यह एक बड़ा फैसला हो सकता है, एक उदारवादी फैसला हो सकता है, लेकिन जब देश की स्थिति ही ऐसी हो कि वह खुद रुपए के लिए मोहताज है, वह जनता की जेब से पैसे निकाल रहा है, चाहे महाराष्ट्र में पीएमसी बैंक को लेकर हो या फिर कोई भी कितने भी घोटाले हों लगातार सामने आ रहे हैं, चाहे वह राफेल पर उठाई हुई उंगली हो, भले ही सरकार ने उसको खारिज कर दिया है, लेकिन लगातार जिस तरह से अर्थव्यवस्था गिर रही है, 4.55 पर आ गई है। यदि समीकरण जो बदल गए थे उनको हटा दिया जाए तो ये अर्थव्यवस्था 2.5 पर पहुंच गई है। तो इस संबंध में पैसे देना, पचास पचास मिलियन डॉलर देना, क्या भारत का ये सही फैसला है? इस संबंध में अपनी राय हमें अवश्य दें। यदि कार्यक्रम पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा, नमस्कार।